Hello friends, this is Monika Singh and welcome back to our channel. So guys, ये न्यूज़ है आपकी MDS पाठ्यक्रम के प्रथम वर्ष और अंतिम वर्ष के लिए। तो आपके परीक्षा फॉर्म जो है वो भर भरे जाने लगे हैं, तो आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर इसे ऑनलाइन भर सकते हैं। तो प्रथम वर्ष 2020-21, सत्र 2020-23 और अंतिम वर्ष सत्र 2018-21 की मुख्य एवं सप्लीमेंट्री की परीक्षा हेतु परीक्षा फॉर्म विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर ऑनलाइन भरे जाएंगे। ऑनलाइन फॉर्म भरने से पहले कुछ यहाँ इंस्ट्रक्शंस दिए हैं, निर्देश दिए हैं। बताया गया है कि सर्वप्रथम विश्वविद्यालय वेबसाइट www.ccsuniversity.ac.in पर जाकर MDS exam form पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपना परीक्षा फॉर्म भरते समय फ़ोटो और हस्ताक्षर अपलोड करना अनिवार्य है। विद्यार्थी अपने परीक्षा फॉर्म पर अलग से फ़ोटो ना चिपकाएं। अगर ऐसा आप करते हैं तो आपका फॉर्म निरस्त कर दिया जाएगा, ठीक है। और परीक्षा फॉर्म क्योंकि एक बार ही भरा जाएगा, इसलिए पूरी इन्फॉर्मेशन को ध्यान से देखते हुए सभी कॉलम्स को ध्यान से भरें। आगे बोल रहे हैं, वार्षिक प्रणाली के अंतर्गत संचालित पाठ्यक्रमों के फर्स्ट और थर्ड वर्षों एवं भूतपूर्व बैक पेपर परीक्षा के विद्यार्थी जिन्हें पिछले वर्षों में आवंटित अनुक्रमांक ही अंकित अनुक्रमांक आवंटित किए गए हैं वो ही अंकित करें, ठीक है। तो पुराने वाले रोल नंबर ही आपको एंटर करने हैं। इसके पश्चात सबमिट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका पूरा जो पेज है वो ओपन होके आ जाएगा, जो आपकी डिटेल्स हैं। उसके बाद फिर वहाँ जो जो आपको डिटेल्स मांगी होंगी वो फिल करनी है। फिल करने के बाद सबमिट फॉर्म पर क्लिक करना है और सबमिट फॉर्म पर क्लिक करने से पहले अपना संपूर्ण विवरण पुनः अवश्य चेक कर लें। क्लिक करने के पश्चात फॉर्म प्रिंट के लिए तैयार हो जाएगा। मतलब अगर आप सबमिट कर देते हैं फाइनल तो उसके बाद आपका कोई भी चेंज नहीं हो सकता। परीक्षा फॉर्म एवं परीक्षा शुल्क ऑनलाइन माध्यम से ही भरा जाएगा, किसी भी स्थिति में ड्राफ्ट स्वीकार नहीं किया जाएगा, ठीक है। और जितनी भी ये आपकी डिटेल्स होंगी वो ऑनलाइन ही भरी जाएंगी। आपका पेज अगर ऑफलाइन हो जाता है तो उस स्थिति में आपकी जो डिटेल्स हैं वो एंटर नहीं हो पाएंगी। परीक्षा फॉर्म भरने के उपरांत विद्यार्थी परीक्षा फॉर्म का प्रिंट निकाल लें या मोबाइल पर डाउनलोड कर लें, ठीक है। और आप जो डिटेल्स फिल कर रहे हैं वो किसी भी स्थिति में अगर वो गलत पाई जाती हैं आपके, तो आपका जो परीक्षा फॉर्म है वो निरस्त हो सकता है। तो इसलिए ये कह रहे हैं कि इसकी जिम्मेदारी फिर महाविद्यालय या फिर यूनिवर्सिटी की नहीं होगी, किसी की भी नहीं होगी, वो आपकी जिम्मेदारी होगी। इसलिए फॉर्म भरते समय पूरे ध्यान से भरें, कोई भी मिस्टेक ना हो, ठीक है। तो विश्वविद्यालय वेबसाइट पर परीक्षा फॉर्म ऑनलाइन उपलब्ध करने की प्रारंभिक तिथि है 22 जुलाई, मतलब आज से आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। अभ्यर्थियों द्वारा ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म एवं ऑनलाइन परीक्षा शुल्क सहित परीक्षा फॉर्म भरने की अंतिम तिथि, मतलब आप पूरा फीस के साथ में इसको फाइनल कब तक कर सकते हैं, 30 जुलाई तक कर सकते हैं, ठीक है। अब भरे गए परीक्षा फॉर्म को महाविद्यालय पर जमा करने की अंतिम तिथि, आप अपने फॉर्म को ऑनलाइन फिल करने के बाद अपने कॉलेज में सबमिट कर सकते हैं 31 जुलाई तक, ओके। और परीक्षा फॉर्म को यूनिवर्सिटी में जमा करने की तिथि है 2 अगस्त।
ठीक गाइज, तो ये आपका नोटिस था। अगर इसके अलावा और भी आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ओके।
आगे बढ़ते हैं, अगला नोटिस है आपका lawstudents के लिए। आपको पता है कि आपकी ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों प्रकार से परीक्षाएं होने वाली हैं, तो ये निर्देश दिए गए हैं परीक्षा विकल्प जिन्होंने चुना है, मतलब जो ऑनलाइन परीक्षा देने वाले हैं उन छात्रों के लिए। तो B L L B tenth semester की परीक्षा है, L L B first semester की, L L L B six semester की, L L M first semester और फोर्थ सेमेस्टर का। ठीक है, तो क्या निर्देश दिए गए हैं यहाँ देख लेते हैं। ऑनलाइन परीक्षा हेतु पीसी अथवा लैपटॉप विद वेब कैमरा आवश्यक है, जैसा कि आपको पहले ही बताया जा चुका है। आपको पता होगा, अगर आपने वीडियो मेरी देखी है, आपको अपलोड किया गया था पूरा जो ऑनलाइन एग्ज़ाम का मैनुअल है, प्रोसेस मैनुअल के कैसे कैसे आपको एग्ज़ाम देना है, वो पूरा डिटेल में समझाया गया था। ठीक है, तो वहाँ भी मैंने आपको बताया था कि पीसी और लैपटॉप पर वेब कैमरा आवश्यक है। ऑनलाइन परीक्षा में सम्मिलित छात्रों को उपलब्ध कराए गए पोर्टल पर ही हिंदी अथवा अंग्रेजी में टाइपिंग करके उत्तर लिखने होंगे। ठीक, वहीं आपको ऑप्शन मिलेगा हिंदी या इंग्लिश में लिखने के लिए। एक टाइपिंग के अलावा अन्य किसी प्रकार लिखे जाने वाले उत्तर स्वीकार नहीं किए जाएंगे। आपको टाइप करके ही अपने आंसर्स एंटर करने हैं। ठीक है, एक विषय कोड की ऑनलाइन तथा ऑफलाइन परीक्षाएं एक साथ एक ही समय पर आयोजित होंगी तथा एक ही प्रश्न पत्र तथा बराबर समय दिया जाएगा। मतलब जिस समय आपके फ्रेंड्स या आपके क्लासमेट्स ऑफलाइन एग्ज़ाम दे रहे होंगे उसी समय आपकी ऑनलाइन एग्ज़ाम दिया जाएगा। पेपर भी सेम रहेगा और आपका टाइम भी सेम दिया जाएगा। ऑनलाइन परीक्षा के दौरान किसी भी व्यवधान, तकनीकी समस्या, इंटरनेट समस्या इत्यादि की समस्त जिम्मेदारी स्वयं परीक्षार्थी की होगी। तो अगर आपने ऑनलाइन जैसे चूज़ किया है अपना ऑप्शन एग्ज़ाम देने के लिए, तो अगर उसमें कोई भी हिंड्रेंस होता है, कोई भी अगर ऑब्स्टिकल आता है किसी भी वजह से, तो उसकी ज़िम्मेदारी आपकी होगी। अगर आपका पेज अगर आप बैक कर देते हैं, है ना, गलती से अगर सबमिट हो गया मान लो, या आपके इंटरनेट कट डाउन हो गया, तो इसकी ज़िम्मेदारी सभी आपकी होगी। तो एक बात का बिल्कुल ये ध्यान रखें सबसे पहले तो कि आपकी जो स्पीड है, नेट स्पीड है, वो प्रॉपर आनी चाहिए। ठीक, तो इस तरीके से अपनी व्यवस्था करें कि आपके जो एग्ज़ाम देने में कम से कम इंटरनेट की वजह से तो कोई प्रॉब्लम ना आए। बाकी आपको चीज़ें पता ही हैं कैसे ध्यान रखना है, तो वो आप उसका भी आगे ध्यान रखेंगे ही। ठीक है, और अच्छे से एग्ज़ाम दीजिएगा। और ये चीज़ बहुत अच्छी करी है यूनिवर्सिटी ने, क्योंकि जो कैंडिडेट हैं, स्टूडेंट्स हैं, हमारा भी मन ऐसा होता है कि ना मिनट मिनट में मन चेंज होता रहता है कि अरे हमने ये चूज़ कर लिया तो हम वैसा चूज़ कर लेते। बात की जा रही है ऑनलाइन ऑफलाइन ऑफलाइन एग्ज़ाम के ऑप्शन को चूज़ करने के लिए कि आप कौन सा एग्ज़ाम देना चाहते हैं। तो अभी इससे पहले भी जो यूनिवर्सिटी है वो दो तीन बार आपको मौका दे चुकी है कि आप चेंज कर सकते हैं अपना विकल्प। अभी फिर से आपको मौका मिल रहा है कि तेईस जुलाई मतलब कल शाम पाँच बजे तक आप फिर से अपना विकल्प चुन सकते हैं।
तो अगर अभी भी आपका लास्ट टाइम पे भी मन है कि आपको कैसे अपनी एग्ज़ाम देना है, मान लो अगर आपको इंटरनेट प्रॉब्लम है, आपने इंटरनेट चूज़ कर लिया, कोई प्रॉब्लम हो गई अभी और आप नहीं दे पाएंगे फिर ऑनलाइन, तो आप ऑफलाइन दे सकते हैं, ठीक है। ऑफलाइन अभी भी देने का अगर मन नहीं है तो आप ऑनलाइन दे सकते हैं। आप कल शाम पाँच बजे तक इसमें चेंज कर सकते हैं, विकल्प में अपना एडिट करके परिवर्तन कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत अच्छी खबर है, अभी भी अगर आपका मन है तो आप ऐसा कर लीजिए, ओके। बाकी जितने भी आपकी गाइडलाइंस हैं ऑनलाइन एग्ज़ाम के लिए और ऑफलाइन एग्ज़ाम के लिए, उसका आपको ध्यान ही रखना है। और ऑनलाइन एग्ज़ाम में जो जो आपको चीज़ें बताई गई हैं उसका भी आपको ध्यान रखना है। और अगर आपको अभी भी अगर देखने का मन है, आपने प्रोसेस मैनुअल नहीं देखा है कि आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम कैसा होगा, तो वीडियो में आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा उस वीडियो का, तो आप उसको चेकआउट कर सकते हैं, ठीक। आगे रेगुलर अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए। Thanks for watching.